जमीन पर ठीक से अपना पैर नहीं रख पा रहे इस मासूम को जरा गौर से देखिए परिवार का आरोप है कि उनके बेटे आयाज की ये हालत स्कूल की सजा के बाद से हुई है आरोप है कि फीज जमाना कर पाने के चलते स्कूल ने मासूम बच्चे को चार घंटे तक दौनों हाथ उपर कर खड़ा रखा जिसके चलते बच्चा बेहोश होकर गिर गया मामला 27 जनवरी का है आयाज बलिया जिले की रसला नगर पालका के पास इस्तित दिल्ली पबलिक सिटी स्कूल के क्लास वन का शात्र है स्कूल में ही घर के और बच्चे भी बढ़ते हैं घर की एक बच्ची के मताबिक बच्चे ने जब ठक कर प्यास लगने की बात की तो उसे पानी नहीं दिया गया बाद में घर के बच्चों ने उसे पानी पिलाया इस दोरान मौके पर मौदूद एक टीचर ने स्कूल प्रवंदक के इस फैसले का विरोध किया टीचर के विरोध पर स्कूल प्रवंदक ने कहा कि जब ऐसे खड़ा करवाएंगे तबी इनके घरवालों को पता चलेगा बच्चे की हालत देख अब परजन कह रहे हैं किसे लकवा जैसा हो गया है बच्चे की परजन अब बहतर इलाज के लिए अन जिलों में भटक रही है स्कूल में फिस जमा नहीं था इसका जो सार है परदुमन वो जो है काना में इसको टाचर इतना किया और घंटी में हम इस बैठा रही थी उसने का बैठने नहीं देगे इसको खड़ा करो तब इसके घर वालों के समझ में आएगा यहां सोचने की बात यह है कि सरकार जहां एक तरफ शिक्सा ब्यवस्ता को बच्चों के लिए ज्यादा से ज्यादा सुलब बनाने पर जोर दे रही है वहीं स्कूलों से ऐसी तस्वीर हैं हैरान कर देने वाली है NBT Online की रिपोर्ट झालों से ज्यादा जएगा